कि अधियर फ्रेंड्स जैसा कि आज का टॉपिक है हाउ टू इंक्रीज दे साइज एंड इंक्रीज दिस्टोर्ज लाइफ तो इसमें हम संशेत में जो समय मिला है तो उसमें अपन चर्चा करेंगे अब तो देख रहें पहली बात साइज साइज एक सरी की तभी आ सकती है जब किसानों को अच्छी वराइटी का सीड मिले और सीट प्रॉक्षण आइसोलेशन डिस्टिंज को ध्यान में रखते वेदी सीट प्रॉक्षण करेंगे तो ही अच आपको मिस्वित पसर मिलेगी साइज अलग-अलग मिलेगा और इसका पाइदा व्यापारियों को होते हैं और नुक्सान एक्सपोर्ट में भी होता है क्योंकि वहां पर ग्रेडिंग करनी पड़ती है युनिफॉर्म साइज के प्याज अलग-अलग निकालने पड़ते हैं हलो है हलो है हलो है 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 यह सर आपका अदिवल है अभी आपकी आवाज आ रही अच्छी से नइना यहां पोलत आपकी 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 को अजिए अ now-वाजह के वहां में और आपकी आपकी के आपकी कृच़्धिसम्स हैं है अब आपके आवाज आरी अब आरे ना हिंदी में चालू रखों या मराठी में रखों अ सर इंदी में रखेंगे अठीक हिंदी में रखता हूं हां तो जैसा कि आपको बता है कि वराइटी का चैन करना जरूरी है सीजन के साफ से समय के साफ से और लोकेशन के साफ से नहीं तो आपको एक सरी का प्याज नहीं मिलेगा यह बहुत पक्की बात है क्योंकि सीड अवलिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और किसानों ने खुद आइसोलेशन डिस्टेंस का पालन करते हुए सहमूह में आकर करेंगे तो कॉलिटी का प्याज मिल पाएगा नहीं तो कॉलिटी प्याज मिलना असंभव है अब इसके लिए एक तो न्यूक्लेश सीड ब्रीडर सीड वगरे फांडेशन सी सेडिफाइड सीड इसका वापर करे तो ज्यादा अच्छा है और प्योर सीड प्रॉक्षन करने करें एक आकार के प्याज को चैन करें उसको स्टूरेज करके रखे और आइसोलेशन में लगा है आइसोलेशन मतलब देड़ किलोमेटर अंतर कम से कम होना चाहिए दो जातियों के बीच में वीजवत्पादन करने के लिए तो यह तभी संभव है जब किसानों का इसमें कर सकते हैं और देड़ किलमेटर छोड़कर दूसरे एरिया में दूसरे वराइटी का सीड प्रोशन कर सकते हैं तभी किसानों को शुद्ध बीच मिल पाएगा यदि कोई प्राइट कंपनी हो कोई भी ऑर्गनाशन हो खेत में ही बीच पैदा किया जाता है और आइसोलेशन करूंगा तुमको जो करनाओ करो और आइसोलेशन डिस्टेंज मिलने मुश्किल होती है तो ऐसे केस में एक एकर सीड उत्पादन के लिए दस बाएबीस की जो मच्छदानी है टेंपरेरी मच्छदानी के अंदर हम वीज उत्पादन कर सकते हैं और उसके अंदर एक या दो मदमक्ती की पेटी रख दी तो आपको तीन-चार किलो सीड दस बाएबीस के केज में आराम से मिल सकता है परन तो यह तभी करना जरूरी है जब कोई किसान आजू-बाजू वाला आइसोलेशन डिस्टेंस मेंटेन करने को त्यार नहीं है नहीं तो सीड विलेज कंसेप्ट जो है वही प्रैक्टिकल इसका सुलूशन है और जो कि सस्ता पढ़ेगा एकोनोमिक पढ़ेगा और यह देखे अब साइज साइन्टिफिक कल्टिवेशन साइज बढ़ाने के बहुत जरूरी होती है बहार के देशों में देखा जाए तो 90% डारेक्ट सीडिंग किया जाता प्याज का जबकि हमारे देश में 90% ट्रांस्ट्रेंटिंग किया जाता है इसके लिए मशीन्स आती है उससे प्याज की वहाई है ओती है और होती है और इसमें स्पेसिंग वगरे सब करना lawyer कि भार के देशों में बड़े बड़े फार्मर्स होते हैं 1000-1000 एकर जमीन होती है जहां कि मेकनाज़ेशन संभव है हमारे दिश मेकनाज़ेशन इन मशीनों से संभव नहीं है क्योंकि छोटे एरिया के लिए कारगणी होगा एक एक दो चार चार एकर के लिए एक मशीन कोस्टी पड़ेगी और किसान ले भी नहीं पाएगा इसलिए किसानों ने भी समू में आकर यदि 25-50 किसान इकट आते हैं और समू ही क्यती करते हैं तो ही मेकनाज़ेशन फार्मीन संभव है जिस प्रकार की कंपनिया शेयर बिजनेस पर चलती है तो प्रतिक किसान अपनी जमीन अपने काग़च पर अपने पास रहेगी परंतु पंध बांध वगेरे सब इकटे कर दिये जाएंगे और 25 किसान याज़े दो, दो इकर किसान के पास जमीन वी रही तो 50 एकर जमीन एकटी हो जाती है पचास एकर एकटी जमीन के लिए आप मेकनाइस फार्मिंग कर सकते हैं और इसमें सबीक किसानों को खेती करने के जरूत नहीं पांच दर पांच साथ किसान ही मेकनाइस फार्मिंग के लिए सफिजिंट है पांच साथ किसान जो है इतर वेवसा है जो ही व्यापारी अँची हम पहरा दीमिर यह हमारे एक किसान आगे बर सकते हैं यह देखिए प्याज की हर्वेस्टिंग भी बहार से मशीन दौरा होती है खेट में ग्रेडिंग पैकिंग हो जाती है एक सरी का प्याज प्रोड़क्शन किया जाता है इसके मैचुरूटी एक साथ होती है तो इस प्रकार खेती करेंगे तो ही हमें अच्छा पायदा हो सकता ह है अभी खेतों में ही मशीन दौरा पैकिंग होती है यह इसमें तो सफाई का भी ज्यान रखा जाता है कंटामेशन के चांसे नहीं है और पैकिंग भी देखिए कैसे अट्रक्टिव है एक प्रकार की उनियन आपको दिखते हैं बहाद से कंजूमर भी इसमें खुशी से प् उब प्याज मैं अच्छा प्रेदावार करने के लिए कि यह बिमारी का रोबताम भुछ ज़रूरी है इसमें सबसे पहले रोप वाटिका साईटिपिक तरीखेसे पैदा करना जरूरी है एक सरी के एक ऊकर के रोप तो होंगे आपके त्यार तो यह आपको एक सरी का प्याज मिलेगा उत्पादन होगा नहीं तो आप कोई सी वराइटी लाए और रोप वाटिका में रोप एक सरी के दी नहीं रहे एक मुटाई के नहीं रहे एक आकर के नहीं रहे तो यहां पर ही आपका उत्पादन 50% कम हो ज है किसान क्या करता है बीज लाता है लगाने को लेते हैं यह और रूप में नहीं आ सकता इस बात का ध्यान जरूरी देना जरूरी है और लाइन में भी यदि हम भीज नहीं बहुते हैं तो बीमारी भी जो है इसमें डेंपिंग ऑफ बीमारी ऐसे आती है कि रात तो रात तो रात पूरी नरसरी चोपड हो जाती है जहां कच्छा गोबर का खाद उप्य किया हो वैसे समय में यह डेंपिंग ऑफ और इस्क्लियर रॉट इन रोपाटिका में बीमारी बहुत आती है लेकिन लाइन में बीज भीज बहुत है तो यह बीमारी वहीं के रोकने में हम कामयाभी हो सकते हो जहां पर बीमारी आई है वहां दवाई का डेंचिंग करके जम में जन रोग है और जमीन में यह जीवानु और पुंद है वह बढ़ते रहती है जहां पर डेंपिंग ऑफ वगरे की ज्यादा प्रॉब्लम है तो हम समर सीजन में सुलराइशन कर सकते हैं मई जून के मैने में गर्मी जहां पड़ती है उस समय जहां पर बीमारी की समस्तिय का डेंपिंग आफ की ज्यादा हो वहां जरूरी है बाकी अन्य जगह जरूरत नहीं है तो सॉल स्ट्राइशन ट्रीट्मेंट किया जाता है इसमें पेड़ बना ली जाते हैं और इसको मत्टी को नम कर ली जाता है और पॉलिथेन से दाग में गर्मी में और जो जीवानु ह का कारण मर जाते हैं इस प्रकार चोटे से एरिया में लगा जाती है तो स्वाइल स्ट्राइशन करकर हम डेंपिंग आप वगए इस समस्या से बचाय सकता है यह देखिया आप लाइन में बीच बूए तो इस प्रकार एक सरी की आपकी रोपार्टी का तियार हुई है यदि यदि एसी है एक शरी की रोपार्टी करहेंगी तो निशित रूपसे आपका प्याज का आकार एक सरी करहेगा इसका इस बात का ध्यान देना भोट ज़रूरी और रोपार्टी का पर किसान त्यान नहीं देते है इसलिए उसका पढ़णम को उत्पादर्ट पर पढ़ता है और एक सरी के प्याज नहीं मिलते हैं. इसी प्रकार रेस बेट पर ही रोप पटी का त्यार करेंगे, तो हमें एक सरी के रोप अच्छे तरह से मिल सकते हैं. यह देखिये, आप लाइन में बीजबो हैं, तो रोप की नीचे जो मोटाई है, आप देख रहे होंगे पहले चितर में, यह एक सरी के रोप मोटाई के आकार के दिखते हैं. तो इनको लगाना कब है, इनका जो एक सरी का प्याज पाना है, तो रोप की अवदी क्या होनी चाह आपको बड़े आकर के छुटे आकर के जोड प्याज या तोर वाले प्याज या चिंग्ली प्याज ये ज़्यादा मिलते हैं. इसलिए रोप का लगाने का समय उसकी अवदी भी बहुत महटपून है. और रोप लगाने के पूर्व, आप इसको पांच पांच सो शेशे सो के बंडल बना सकते हैं. उखाने के एक दो दिन पहले हलका पानी दे दिये, इससे कि उनकी जड़े ना तूटे और रोप के बंडले बनाकर उसको कार्बो सलफॉन और कार्बन डेजिम, कार्बन डेजिम एक ग्राम और कार्बो सलफॉन दो एमिल दवा, जो है, इसमें कम से कम दो घंटा जैसा कि नीचे चित्त में दिखाया गया है, इसकी जड़े डुबाई गई है, दो घंटा जड़ो का उप्चार करके इस प्रकार जमीन में गड़ा खोतके हलका सा 4-5-6 इंच का अपलतीन बिशा सकते हैं, और इसमें दवाई जो है, सुलूशन बताया है, मैं तंदुरुस्त प्याज मिलेगा और एक सरी का प्याज और बड़े आकार का प्याज मिलना संभव हो पाएगा, रोप वाटिका में नीदा नियंतरन बहुत जरूरी होता है, और रोप वाटिका में यदि नीदा जदी अधिक होगी, तो आपके रोप तंदुरुस्त त्यार तो इसलिए इसमें हमने प्रयोग किया है, तो रोप वाटिका में और भी कोई दूसरी तन्ना शक वापरे नहीं, सिर्फ इस्तांप, दो मिली पर लिटर के हिसाब से आप उप्योग कर सकते हैं, इस से ज्यादा यदि डोज हो जाएगा, तो आपका रोप वाटिका में खर्चा ज्यादा आता है, और वीड का कॉंप्टेशन ज्यादा होने के कारण इसकी बढ़वार अच्छी नहीं हो पाती है, इसी प्रकार लगाने का तरीका इसको लाइन में लगाना जरूरी है, तो हमको प्याज का आकार एक सरीका और बड़े आकार का प्याज मिल जो जबह finns लिए तो आपको आकार छोटा मिलेगा, ज्यादा अंतर पर लगाएंगे तो जोड़ प्याज, मोटी घर्धन के प्याज, और बड़े आकार के प्याज, और असमान आकार के प्याज ज्यादा मिलेंगे, इसक लिए प्याज में रुपाई का अंतर दसबाई 15 कि यह पर हमारा उत्पादन कम होगा उपर से जोड बड़ी गरदन वाले प्याज हमें ज्यादा मिलेंगे तो डिप शिस्टम पर यदि हम प्याज को लगाते हैं इस बड़े चाहिए प्याज आपको ज्यादा मिल सकते हैं इस बात का च्याल रखे थे पूरा खेट एक ही बार में गीला कर सकते हैं पाट पानी से फ्लट से पानी देते हैं तो हमको पानी देने में एक खेट बरने लेवर तो ज़्यादा लगता है और लाइट की समस्या होने के कारण हमको एक एकर खेद बनने में हमको चार चार पांट पांट पार आठार ददद दिन तक लग जाते हैं लेकिन दिव सिस्टम ऐसा नहीं है एक गंटा एधि दो दिन छोड़कर किन दिन छोड़कर लाइट आ जिससे आपको एज़ी घ्रेट की प्याज अधिक मिल सकते हैं तो अंतर के बारे मैंने बताया दबाएं पंदा सेंटीमीटर पर अरखेंगे तो प्याज का आकार बड़ा और अच्छा मिलेगा और प्याज के अंदर तो मैंने निंदा के बारे में बताया था लेकिन अयचा है को कर सकते हैं और उसके बाद त्याज की रुपाय करेंगे तो आपको एक मैने तक वीड से अब निजाद पा सकते हैं और डिप सिस्टम या स्प्रिंग्ले सिस्टम में यदि आप वीड कंट्रल करना चाहते हैं तो तीन-चार दिन आगे हलका सा इरिगेशन देढ़े इतना इरिगेशन देढ़े कि आप तीं-चार दिन बाद उसके ओपर बैठ के रोप लगा सकते हैं और उसके पश्चात उसके ऊपर रोप म सकते हैं और रोप लगाने के बाद पानी देढ़े तो आपका वीड streams पीर ने पानी दे और पंप वगरे को एची तरह से दो कर ही उप्योंग करना चाहिए इस बात का द्यान देना बहुत जरूरी है. और पर ही जमीन में रासानी खत वगएरे दिया जाना चाहिए और फॉपोश्ट वगएरे दिया जाना चाहिए तब ही पाइदा हो सकता है. अन्य था संतुलीग ख़त यदे हम नहीं नहीं då हमको एक सरी का प्याज नहीं मिलेगा इस बात का घ्यान रखे नहीं जमीन होते जारी है और हम दो सिस्टम को देते हैं कि रासेनि खड़ के साथ साथ गोबर की खाथ, कंपोस्ट और जो जिवानु खड़ आज कल आए है आज़कल जैवी को वगरे जो है माइकोराइजा वेम वेसिकुलर अपरिकुलर माइकोराइजा इसका वापर करेंगे तो डेफिनेटली आपका उत्पादन अच्छा होता है और यह nutrition को लेने में mycorrhiza जो है इसर के company में mycorrhiza डेवलेप्ट किया हुआ है जेवी को करके तो यह mycorrhiza जमीन में nutrition लेने में फाइदा करता है जड़ों के द्वारा और प्याज की जो बढ़वार अच्छी होती है अच्छा nutrition अच्छा nutrition अच्छा करने मदद करता है और साथ में खेत में trichoderma का उपयोब्वी करना जरूरी है इसके कान की आपको जमीनी जन्य रोग बिमारी से आप बच सकते हैं को सिंटम देखते हुए बहुत सारे यह सरके के भी अवलेबल है इस प्रकार के पीली पत्ती अंदर से दिखाए देती है तो सिंटम्स देखकर ही और जिस अगले साड में मैगनीज डेफिशेंसी की सिंटम है इसमें पूरा पत्ता पीला पीला टाइप का हलकार नहे पत्ते पूरे यहलो टाइप के हो जाते हैं तो मैगनीज डेफिशेंसी दिखाता है और इसे प्रकार यह जिन डेफिशेंसी है तो डेफिशेंसी को देखते हुए आपने मैगनीज को उप्योग करना है जैसा कि मैंने मैंने साहित का मैं तो बहुत इंपोर्टेंट है एक सरी के प्याज होना जरूरी है गल्फ कंट्रीज में 40-60 mm का प्याज क्या उशकता होती प्याज की जरूरत परती है बंगलादेश में चोटे आकार के प्याज की जमान जादा है वहां बड़े आकर की प्याज को भाव नहीं मिलता है इसलिए एक आकार का प्याज पैदा करना बहुत जरूरी है और इसके सैंटिफिक करेंगे तभी यह संबव है तो यह इस प्रकार आप खेत त्यार कर सकते हैं अब रही राशानिकत की बात तो इसमें पुल्ट्री मैनियोर वर्हमी कंपोस्ट चार्टन पुल्ट्री मैनियोर साड़े साथ तन और बाय फटिलाजर्स वगरे जो है एजस परेलम फस्पो बैक्टिरिया इस कंपनी ने भी और इसके अलावा यदि पॉल्ट्री मैनियोर नहीं है वर्मी का पूस्ट नहीं है तो हमें पंदर ट्रन पती हेक्टियर गोवर खाथ तो जालना जरूरी जरूरी है उसके अलावा राशनिकत में खरीब के लिए 75 किलो नत्रज 40 किलो फॉस्परस 40 किलो पोटैश और 50 किलो पोटैश और गंदक का बेसल डोस दिया जाना चाहिए जबकि नत्र को देते समय तीन भाग में देना देंगे तो ही आपको फाइदेकारक रहता है पहला भाग लगाने के समय तुसरा भाग लगाने के एक मेने के बाद और तीसरा भाग लगाने के 45-50 दिन बाद जो भी खा है तो यह जो है जैवी को कंपनी का फटलाजर है हलो अधिया है तो यह जैवी को जो है यह बायो फटलाजर है वैसिकला अबस्क्राइब आर्वस्क्राइब और इसका डोजो चार किलोग्राम प्रतिएकर आउशकता होता हो यह अकेले प्याज के लिए नहीं कई फसलों में भी इसका उपयोग फाइदेकार रहता है और वेस्टिकुलर, आर्बोस्कुलर, माइकुराइज़ा यह जमीन में प्याज की जड़ों के अंदर डेवलोप हो जाता है उसके आजुबाजु डेवलोप होता है और जमीन से माइक्र मैक्रोन इंट हो गया है जिसके कारन आपका जो पट्रe lager जुए संतुलित कारट को मिलती है और प्याज की बड़वार बहुत अच्छी होती है और प्याटीको होसकती है और इसको भी आप गोवर की जमीन में लगाने के पहले आखरी त्यारी के समय जमीन में इसको मिला सकते हैं इस प्रकार जेविकों का मतलब पाय पटला जा रहे है तो यह कार्फिल फ्राइद देशकार रग ठरत रहता है ओनियन क्रॉप के लिए भी तो मैंने का संतुलिद खत यह बहुत महत्पूर्ण है तभी आपको यह काकर का प्याज मिल पाएगा नहीं तो प्याज की साइज अनीव फार्म रहती है और जमीन भी हमारी खराब हो जाती है तो जैसे कि यह अल्रड़ी में बता चुका हूं माइट्रोट्रेंट वगरे जो ह जिए देना पढ़ा तो हम शलफाइड फॉर में माइक्रनीट्रूट्र को दे सकते हैं जींक की कमी है तो 5.5% जींक जलफाइड मैंगनेज की कमीई है तो मैंगनेज सलफाइड और काइन प्रेका क्वे सकते हैं कभी कभी देखा जाता है किसान परियनाम से चुपारी के उससे ज्यादा खाद देता है नेत्र का ज्यादा нос समन्सास भुणने दीजिस आब खूब ज़्यादा देता है जिसे प्याज की बढ़वार होग ज़्यादा हो जाती है घुटने से ऊपर पत्यां बढ़ जाती है और दो मैने के बाद देखते हैं उसके अंदर प्याज का डेवलोप्मेंट नहीं दिखता है गरदन मोटी होती है ऐसे समय में लिवोसिन चार से प्याज नहीं बनती है तो हम ये लिवोसिन का है सacia करें तो फाइदकारक हो सकता है Alok अब अब रही बात प्याज को आकार बढ़ाना तो रोग और बिमारियों का भी रोगताम करना समय पे बहुत जरूरी है प्याज में मुक्य तो तीन बिमारी जादा आती है एक तो परपल ब्लॉज ये खासका खरीप में जादा आती है या जैसे बदली वाला वाता हूं रहता है काफी दिया जादी बातल रहे तो परपल ब्लॉज इस ताइप के जामडे रंगे धबे पड़ते हैं बैंगनी आकार के और बाद में पूरा पौधा सुखने लग जाता है तो यह अल्टर नेरिए पोरी औरनीजम के द्वारा ही रोग होता है दूसरा रोग है इस तेम फिल्म ब्लाइट जो कि रभी में इस समय इस प्रकार का वातारनों बी चल रहा है तो ऐसे वातारन में इस तेम फिल्म ब् तो रातो रात तीन-चार दिन के अंतर पर पुरा खित पिला पढ़ जाता है और उस स्टेज पर यह नियंतर करेंगे तो कोई फायदा नहीं होता है इसमें इस्टेम फिल्म लेट में पत्ती जो है पीछे की तरफ से याने सिरे की तरफ से सुखने लगती है और अंदर के और पुरा प्याज सुखने लगता है और समें हमको बारी नुक्सान हो जाता है इसमीध जैसे बादलीवाला वातावन है गयाज में बिमारी नहीं भी हो तो भी बुर्शी नाशक का च्रिकाव इस्टिकर्स के साथ करके अफ़सल को बचाना आवशक है इसे प्रकार यह जो है ट्विस्टर डीजीज बोलते हैं काला करपा यह पानी के निकाज यह अच्छे नहीं होती है यह कच्छा खाद जमीन में प्रमान में आई थी तो इसके लिए एक तो ट्राइकोडर्मा का उप्योग ट्राइकोडर्मा हर्जियाना यह बहुत अधिक फाइदेकार होता है और वैसिकलर वैं जो है यह भी इसके लिए फाइदेकार रहेगा जो एक और दूसरा राट आता है बैक्ट्रियल सॉप प्र है और इसमें प्याज के प्लाट के बगल चेदे हम गुजरते हैं तो भैंकर उग्र पास आती है बहुत जो की इसमेल आती है तो यह समझ लिए कि बैक्ट्रियर रॉक्ट होता है तो यह भी अधिक पानी या कच्चा खाद उपर का उप्योग करने के कारण यह बिमारी बढ नहीं किया तो हर साल जमीन में बढ़ती जाएगी और आगे ऐसी स्थित्या सकती है कि इसमें हम केत में प्याज की केती नहीं कर सकते हैं और किडों में यह बात किया जाए तो थिप्स यह जो है यह बहुत बारी-बारी किडों होते हैं पत्तियों के जो आप देख रहे हैं जूसे चितर में, नई पत्यों के बीच में चिपए रहते हैं और वहाँ पर पत्य कर्षका सोचन करते हैं और इसके लक्षन हमें लगाने के पंदरा से बीज धिन बाद, दस बारा दिन बाद दिन बाद दिखाई यथे और आप पहला चिज़न देख रहा हैं, उसमें प climate तेली मेरे दिखाई यथी है और इस समय किसान चरगवपन करना चाया है ये खेत में हमारे 10-12 दिन पहले ये कीड़े आगे होते हैं इसलिए समय पर छिर्काव करना ज़रूर है अब प्रशना पढ़ता है ये खेत में कीड़े 10 दिन आये पहले कैसे पता चलेगा आप सुबह खेत में 9-10 बजे हर 3-4 दिन के अंतर पर खेत में जाईए 20-25 प्याज के जो है नए नए पत्तियों के बीच में आप खोल के देखिए आपको 10-15 के लिए दिखाए होंगे 15-20 के लिए दिखाए रहे होंगे बारी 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 तो इस प्रे करने की चिंता नहीं है पर उन्तु इसकी संक्षा इससे ज़्यादा दिखाई दे रही हो आपकी प्यास तंदुरुष पत्य हुए भी इस ऐसी स्टेज में आपको किटक नाशिका का छिर्काव करना जरूरी है इस टिकर के साथ मिला कर इस स्टेज पर दिया आप छिर्काव नहीं करेंगे तो आप कि पत्कियां तेड़ी मेरी होती है और पत्की पे सफेज धबरे दिखाई देते हैं और ऐसे स्टेज पर जब किसान चिर्काव करना जाता है तो यह हमें फायदा नहीं करता है क्योंकि एक खेत में हमारा ओल्लीडी नुक्सान कर चुका है पत्कियों कर चुका है आप एक च चिंटम आने के पहले ही कीडों का बंदोबस किया जाए तो यह रोग और बिमारी को हम रोगताम कर सकते हैं अब दूसरी पस्चात कीड़े बिमारी के रोगताम के लिए किसानों ने उस एरिया में समूव में आकर तीन-चार दिन के इंटर्वल पे सभी किसानों ने ज़ी हो तो फाइदे कारे ठेरता है में तो एक किसान आज चिर्काओ कर रहा है दूसरा किसान लगाने के एक किसान ने आज चिर्काओ किया दूसरा बाजी वाले खेत में आट-देस दिन बाद चिर्काओ कर रहा है तो ऐसे में आज जो चिर्काओ किया हुआ जिस खेत में वो उस मातरा अधिक देनी पड़ती है और खर्चा भी बढ़ता जाता है और इस्प्रे के संख्या भी ज्यादा हो जाती है तो इसलिए तीन चाह दिन के अंतर पर सभी किसान एक साथ समू में चेकाव करेंगे तो अच्छा रहेगा अब रहाई चेकाव कौन सी दवाका करना और कप क पनाजूल या कवर्च या टिल्ट या कैब्रियो टॉप या मिस्टर टॉप ये जो दवाईया है ये प्याज के रोग कंट्रोल करने के लिए बहुत कारगर है और इसको इसकी जो मातरा है लगबग दो एमेल या दो ग्राम परतिलिटर के इसाफ से शिफाइस की गई है और इन दवाओं का चिर्काओं करते समय स्टिकर डालना बहुत जरूरी है तो इस बात का किसान ध्यान रखे और कीड़ों को जदी प्रबंदन करना है त्रिप्स का तो इसके लिए है प्रोफेनफॉस है इसकी मातरा एक एमेल कार्बसलफ़ान है तो डाई मिली प्रतिलिटर य यह जो दवाईया है यह आप त्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए उप्योग कर सकते हैं सीट प्रोड़क्शन करते समय भी फूलों में थ्रिप्स का बहुत अधिक नुपसान होता है तो सीट प्रोट में ख्याल रखी किसंद भाई कि जब तक मदुमक की खेत में नहीं आती है यानि फूल नहीं किलते हैं तब तक थ्रिप्स का बंदोबस अच्छी तरह कर लें उ सीट प्रोड़क्शन भी अच्छा नहीं होगा इस बात का द्यान रखना ज़रूरी है तो इस प्रकार हमने यह प्रयूक किये समय पर पहला प्लॉट आपको दिख़ा होगा इसमें सिर्फ किटक नाशक समय पर फ़ौर नहीं की हुई है यानि एक अनुमिक थेस्च्छल ले किया है उसके बावजूद भी वहां पर बीमारी रोकने में हमें सफलता नहीं मिल पाई है क्यूंकि थ्रिफ्स होने के कारण बीमारी अधीक बढ़ती है और आप किसा प्लॉट देख रहा होंगे जिसमें की टर्ग नाशक और बूर्शी नाशक बिल्कुल नहीं चिर्का किया गया है यह देखा गया है कि समय पर इदि हम थ्रिफ्स को कंट्रोल करेंगे तो बीमारी इसमें कम आती है और फुर्पुन नाशक का खर्चा भी पचा सकते हैं कि पिंग कर सकते हैं दस बाइबीस प्लॉट के आजू बाजू दो लाइन प्याज रुपाई के एक मेना पहले मक्का की लगा दे सकते हैं तो इसमें हमको दो तीन शिर्काव का बचाव हम कर सकते हैं और शिर्काव करते समय मास्क लगाना बहुत जरूरी है ग्लोस पहनना जरूरी है आपकों में चस्मा पहनना जरूरी है इसी प्रण की गई जो दवा है उसकी मात्रा के हिसाथ्व सही दवा देना जरूरी है जो किसान भाई 2 ml भाई 3T ml 4 ml दे देता है ज़लो तो जल्दी अच्छा सा क्रॉप का नियंतरन बीमारी का नियंतरन हो जाएगा लेकिन ऐसा करना यह नुकसान का रहा है अगले बार जब दवाई चलगते हैं तो हम और जादा लोग देना पड़ता है और खचा बढ़ जाता है और कीडे और बीमारी में रूर प्रतियों चंब अग्या रख दीजिए जिससे की वह कल्चर बढ़ जाता है और फिर लगाने के पहले जमीन में इसको फैला दीजिए इस प्रकार आप ट्राइकोडर्मा कर सकते हैं और यह जैवी को कंपनिया एसार की कंपनी का भी ट्राइकोडर्मा का अच्छा कारगर है और जैसा कि प्र साथ रोग रोग ताम करना है तो मैंन को जैव है और यह फिर इसके साथ आप पंजी साइड जो है इंसेक्टेया फंजेट को कॉमिनेशन है एक्जा को नजोल प्रॉपकर नजोल कवच ट्ल्ट है के प्रियोट्व टॉप है इसके साथ साथ कार्बोसलफॉन या प्रॉपिक साइड चपन ग्राम एक्टिव इंटेडियन प्रती है एक्टियर दस से पंदरा दिन के इंटेवल पर हम छिकाओ कर सकते हैं तो यह लेकिन इसमें खर्चा बहुत अदिक पड़ता है लेकिन और निक पॉर्मिंग के रूप में लिए तो नीम आइल या इस्पिनिसाइड य जमीन के नीचे जड़ों को कोतरते रहती है तो इसलिए कच्ची गोबर की खात का उपयोग ना करें और तो यह आप इससे निजाद पा सकते हैं और जरुत पड़ी तो ही आप सुरुवात के स्टेज में क्लोरो पायरिपा जमीन में दे सकते हैं लेटर स्टेज में ना दे क प्याज में रेशिडियों एफेक्ट रह सकता है तो इस प्रकार जमीन में जड़े काट डालता और प्रदे ग्रफ के कारण मुटसान हो सकता है अब रहा भंधारन की बात तो यह मैंने बताया प्याज का आकार हम जो है वैज्ञानिक विदी से पानी समय पे दे ध्रिप का उप्योग करें माइक्बराइज को प्योग करें ट्राइकोडरमा को प्योग करें संसूरी इखास को प्योग करें कमेरा पैम पर और बियूरो पिदा कर सकते हैं प्याज पर्दा करने के पिस्चा इस और बहुत महत्पून, भहत इंपड़ेंट jsurs प्योटी यpes रप्या किसान भाई अपने अपने गरों में मतलब इस्टोरेज स्ट्रक्चर बना कर स्टोरेज करके रखेंगे और धीर जीरे प्याज निकालेंगे तो ही प्याज के भाव एक सरी के रख सकते हैं नहीं तो मई में में प्याज के भाव बहुत कम हो जाते हैं और अक्टबर न तब आप आप निकालते हैं और उसका फाइदा किसानों को नहों कर व्यापारियों को जादा है कि महीं जुन में 5 रुपे 6 रुपे किलो के इसाफ से किसान कई बार 2 रुपे किलो के साफ से भी प्याज खरीद लेता है व्यापारी किसान से और जब अक्टोबर-णॉम्बर मे मिलता है उक्टोबर-णॉम्बर के बाद ही आपको खरीब का फियाज मिलता है लेटजय पाद परवरी मार्स मिलता है एक्टोबर-णॉमबर के decade बाद आपको मई तक continue बाजर में प्याज में प्याज मिलता रहता है तो इसलिए मैं के बाद जए च्जों छी रभी का प्रतिषद सड़ने के काण और 10-15 स्प्राटिंग के काण नुकसान हो सकता है तो इस्टोरेज के लिए एक तो वरैयटी भी बहुत इस प्रकार के जो सिफारिज की गई जातियां हैं यहीं लगाएंगे तो आपको स्टोरेज आप अच्छा कर सकते हैं यानि कल्टिवेशन पैकेज तो बहुत जरूरी है लेकिन साथ साथ स्टोरेज में उसका बहुत अधिक प्रवाव पड़ता है तो वराइटी और कल्टिव गर्दन गिरना चालू हो जाती है तो समझ लेजिए कि आप पानी इसको तोड़ दीजिए और पंदा बीज दिन बाद जब सत्तर प्रश्य प्याज की पत्तियां गिर जाती है तो पत्ती समय प्याज को खाड़िए और खेत में एक जुसरे की पत्ती से ढखकर उसको सुखा यह कम से कम तीन चार दिन तक तो ऐसा करने से क्या होता है पत्ती का जो अर्क है रस है वो प्याज में चला जाता है और पत्ती की गर्दन सुखकर बारिक हो जाती है तो पत्ती की गर्दन गिली रहती है और वहां से रस निकलना चालू होता है और वहां पर वपून खेत में जिवानू या फफून प्याज के अंदर चली आती है और वो प्याज रखते हैं तो प्याज जल्दी सढ़ने लगता है तो फिल्ड क्यूरिंग यह जो सिस्टम आपको चित्र दिख रहा है इस प्रकार आप फिल्ड क्यूरिंग ना करें क्योंकि प्याज को सीधे दूप की र रखेंगे तो गर्दन बारिक हो जाती है इसके पस्चाहता आप खेत में ही कि प्याज करिए चार-पांच दिन बाद कटाई करते समय क्या लखती कि 2 सेटीमिटर इस टी गर्दन बची रहे और खेत में ही बारीक गर्दन वाले गोल आकार के एक आकार के प्याज को आप बारी गर्दन वाले अच्छे आकार के एक आकार के प्याज को आप चले करने के पस्चात 15 दिन कम से कम 10 से 15 दिन 3 से 5 फुट, 4 से 5 फुट डेरी लगा कर छाओ में इसको छुकाई है, इससे क्या होगा, कि जो गर्मी जो है खेत में कि प्याज में इससे निकल जाती है और प्य कि सूखी पत्ति त्यार हो जाती है जिसके कारण आप इस टॉर में प्याज अच्छी तरह से रख सकते हैं यह क्यूरिंग फिल्ड क्यूरिंग और शेड क्यूरिंग भूत इंपॉर्टन्ट है यह यह दिन नहीं करेंगे किसान तो प्याज को इस टॉरिज में ज़्यादा दि तो स्टीक्टर में किसानभाई करते हैं ये ठीक प्रकार के तॉस्त्रुक्चर नहीं है इसमें प्यार्ज जल्दी सब जाता है यह एधर बाजयो में का विलु वाला इस्ट्रो इस TRACK्च दिख जमीन उचा होना चाहिए इस तो इस त्रिक्टर और नीचे से भी हवा इसमें आजु बाजु जानी चाहिए और आजु बाजु से भी इस त्रिक्टर ये खासकर बंबू का ये लकड़ी पट्टियों का बनाया गया हो तो बहुत ज्यादा फाइदेकारक है उपर एसबेस्ट पत्रा ये लगाया गया है तो आप उसके उपर धान की या मके की पेड़ी उपर जो है रखना जरूरी जिससे के पत्रे के उपर डायरेक्ट धूप मढ़ना पड़े और अंदर गर्मी न पैदा हो और आज बाजु ये लोहे की जाली लगाई होगी आप एक फुट छोड़ पर शेड़नेट ये लगा देंगे तो आपका प्याज इस्टोरीज में अच्छा इच सकता है इसलिए इस्टोरी स्ट्रक्चर पनाते समय इन चीज का भी ध्यान देना जरूरी है और इस्टोरी स्ट्रक्चर भी दो प्रकार के होते हैं एक पाक वाले चाल यानि एक कप्य ओले और दो कप्य वाले तो दो कप्य वाले इस्टोरी स्ट्रक्चर होंगे हवा के दिशा में उसका निठार्ण करना जरूरी है तो amer होगा वाल पाख वाली चाल को हवा के दिशा के विपिलिश बना दिया, तो इसमें एक कप्पे, एक साइड के कप्पे को हवा लगेगी, दूसरे साइड के कप्पे को हवा नहीं लगेगी, इसी प्रकार एक पाखी चाल, जो एक कप्पे वाली चाल को यदे हवा के दिशा में बना दिया तो सामने वाले कप्पे में हवा लगेगी साइड में और पीछे वाले भाग में उसमें हवा नहीं लगेगी तो इसमें डायरेक्शन भी बहुत इंपॉर्टन्ट है अच्छा स्ट्रक्चर में जो है इसकी जो चौडाई जो है तो पांच फुट से जादा नहों और उचाई अभी इसके अंदर पांच फुट से ऊपर प्याज ना भरे और इसमें भी इसस्तोस्ट्रक्चर में अब ना कर जादा फाइदेकारक है और डालते समय इस्तोस्त्रक्चर में प्याज अधीक उचाय से तीन फृत से अधीक उचाई से ना गिराए जादा ऊपर से यहम इस में बीट में प्याज को अच्छे हवा मिल सकती है contra pilots अब एक घंट मीटर में यह इस इस तो श्ट को आकार कितना होना चाहिए तो एक घंड मीटर में पांच से साथ कुंटल प्याज बढ़ता है तो आपका कितना एरिया है आपका प्रोड़क्शन कितना होता है उसके साफ से आप कितना बड़ा इस्ट्रॉर बनाना है उसका आप निजारन कर सकते हैं तो एक क्युविक मीटर एक बाई एक बाई एक मीट एरिया में पांस से साथ को इंटरला प्याज रख सकते हैं यह मेंगलोटायल का को इस टो इस ट्रक्चर एक बाटम इंट इस ट्रक्चर नहीं किया गया गया इसमें प्याज आपका 5-6 मेने तक अच्छी तरह टिकता है प्याज रखने के लिए 15-20,000 के अंदर में भी गरीब किसान इस ट्रक्चर बना सकता है और अच्छी से इसकी देख करें तो यह पांच-छे साल तक इसकी लाइफ रहती है उपर सिर्फ आपको चपर बदनने के ज़्योंते चपर सिर्फ ऐसा रखनी कि इसके अंदर पानी नह कहलाती है हावा के दिश्चा की विप्रिक इसको बनाएंगे तो इसमें पांच-छे मैने तक प्याज बहुत अच्छी तरह से खिसान भाई रख सकते हैं तो कोल स्टोर में भी प्याज रखा रख सकता है लेकिन कोल स्टोर हमारे देश में अभी डिलोप किये जा रहे हैं उ इसके अंदर 25-30 degree centigrade temperature मेंटेन किया जाता है और इसमें circulation system uniform रखा जा सकता है तो इस प्रकार के स्टोर अभी डिलोप किये जा रहे हैं अभी कमर्शियल रूप में आए नहीं है लिकिन अब इसके उपर संश्यद्रों हो चुका है तो इसलिए इस प्रकार जो है किसान भाई प्याज उत्पादम करके स्टोरेज कर सकते हैं ज्यादा फाइदा ले सकते हैं सीट प्रोक्शन के उपर तो मैं अधिक भोलूंगा नहीं पैकिंग ये भी बहुत ज़रूरी है जैसा कि स्टोरेज ट्रेक्चर में आप खुले कप करना हो तो जालीदार बैग में आप इसको पैक करके रखेंगे जालीदार अच्छा रहेगा गनी बैग कि इसके अंदर में हवा अच्छी खिलती रहती है और प्याज का भाहर से भी देख सकता है और व्यापारी वगरे भी जो है इसमें विश्वास करता है कि प्याज एक स सकते हैं तो पैकिंग के ओपर भी बहुत ध्यान देना जरूरी है अट्रेक्टिव पैकिंग भी हम कर सकते हैं कर सकते कि अप निए ज्यान Фाइधा कर सकते हैं तो समय कम है हम आप इसके पाचा चरचा7-44 रख सकते हैं और कोई भी किसान भाई को कोई भी समस्या हो तो हमारे के अंदर में कभी भी आकर संपर्क कर सकता है तो इसलिए अपने कोशन में प्याज और लसुन का अधिक उपयोग करें कि प्याज और लसुन में कॉलेस्टरॉल, हार्ट भीमारी और कई भीमारियों के प्रतिरोकताम होत सब्सक्राइब करते हैं तो पूछ सकते हैं यहां पर हाथ रेस करें और बाद में पूछे अपने सब्सक्राइब करें लड़कों को हां चलेगा कोई बात नहीं तो फिर अकॉर्डिंग्ली क्लियर कर लेंगे क्लियर कर सकते जैसे कोई पूछ आती है अभी मालो नहीं क्याल में आता है तो इसकी कोई यह कुछ विजय का कोई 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 का बहुत कोई बहुत जरूरी है तो थोड़ा सा मुझे इसको एक्स्प्लेन करें ना क्यों हर फसल में दे सकते हैं कि सिर्फ प्याज वगरा में देना परता है अच्छा थोड़ा सा एक्स्प्लेन करें ना थोड़ा साम समझ जाएं उस चीश को कि फार्मर को समझाने में हमें इजी हो जाएगा कि क्या है एक तो इसमें सल्फर तो साथ मिलते ही है और सल्फर के कारण अवेलिबिलिटी माइक नुट्रून की इजी हो जाती है जी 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 तो सर्या आल जी जी थेंक्यू थेंक्यू सब्सक्राइग जी जी थेंक्यू थेंक्यू सब्सक्राइग गोपाल कवर्जिया आपका हैंड रिज्व आपको के क्वेरी है है कि एक मैंने तक ही टिकता बाद में वह पूरा असल जाता है तो उसके लिए क्या मैंगेजमेंट करना पड़ेगा यह कौन से सीजन की बात कर रहे है अब अब इस टाइम तो हम लाववन चालू कर रहे है अचा तो रभी का प्याज एक्चुली वराइटी जैसे मैंने बत है खरीब के वराइटी यह दिए रभी में लगाएंगे तो वो दो मैने से ज्यादा नहीं टिकता है दूसरा संतुलित खात देना जरूरी है फीड क्यूरिंग और शेड क्यूरिंग जो जैसा कि मैंने बताया खेत में पत्ती समय सत्तर परसेंट गर्दन कर जाती है तब पत है उसमें रखेंगे तो ही आपका प्याज अच्छा टिक पाएगा तो इसमें वराइटी और कल्टिवेशन पैकेज इस ट्रॉस्टर यह बहुत इंपॉर्टेंट है यह ख्याल रखिएगा अच्छा सर पर ओ फर्टिलाइजर मैनेजमेंट क्या करना पड़ेगा उस तो यह बहुत जरूरी है साथ में ट्राइकोडरमा हो गया जैवी को याने माइकोराइजर वहम उसके पस्चात नत्र जो है 110 किलो सिफारिश किया गया है पॉस्पर चालिज किलोग्राम पोट्राइज साट किलोग्राम और गंदक यह बहुत जरूरी प्याज में बेंसल्प के रू लगाने के साट दीन के अंदरी देना है साट दिन के बाद देंगे तो आपका प्याज नहीं टिकता है और प्रमान से ज्यादा नत्र दे दिया आपने तो भी स्टै। यह बिलंडाज ने टिक है को भी जो मैंने जो NPK का और सलफर का जो बताया है वो आप छे भाग में आप इसको साथ दिन तक 10-10 दिन के अंट्रल पर दे सकते हैं तो आप प्याज अच्छी तरह से रख सकते हैं अब गोपाल जी एफ ट्रिगेशन शेडूल हम लोगों ने शेर भी किया है चाट हमारे जो भी एंप्लाइव आपके इपर कॉंटाइक करेंगे आपके आप से प्रॉपर शेडूल कर सकते हैं अगरे होगा तो मुझे सेर क्या है मेरा लोकेशन अकोला सर महाराष्ट्र हमारे अप्रोपियेट बंदिया जो भी है वो आप अभी चैट पर आपका नंबर दा दीजिए तो हमारे एंप्लाइव को कॉंटाक करेंगे अपॉडिंग ली ठीक है से थेंक और अपने पूने अरिया में आपको भी फिलहल क्या इश्यों आ रहा है कौंसा प्रोब्लम आ अपने साही है इसमें क्या है आप मैंने बता एकनोमिक त्रेशन लेवल पर इस्प्रे करना जरूरी है ज्यादा पड़ती तेड़ी मिड़े होने के वाद जो इस प्रे करते हैं तो आट-दस दिन खेत में पहले ही किरे आ गए होते हैं तो मैंने का अब सुबह नौ-दस बज़े आ हैं नई पत्तियों के बीच में देखिए 15-20 कीड़े होंगे तो चिंता नहीं है लेकिन उससे ज़्यादा ज़ी कीड़े बढ़ने होंगे तो फोफेनफवास है एक मिली लीटर दवा या फिर कार्बोसलफ़ान तो दो मिली लीटर दवा इस्टिकर के साथ मिला कर आप चिर कर सकते हैं कर सकते हैं तो उसमें भी तो सरी यह जो रश्य के टीड़ी वगरा है तो उसका भी उसके लिए बहुत इफेक्ट होगा नहीं वहीं बोल रहा हूं तो ताइम पे डालना जरूरी है ठीक आप जी सर आइ तिंक अभी सबके कोईरी स्केर होगे हैं थैंक यू सो मच शर आपने गाइड किया हमें और ना सेमिनार लिए आपने अच्छा यह इसके उपर में स्टोरेज के उपर में और बाकि जो भी हमारे जो भी किसानों का कवरी आता है वो हम लोग गरूप पे डालेंग बिल्कुल थैंक यू सो मच शर ओके थैंक यू